हेलो फ्रेंड्स, आज पिंकी के घर में साफ़ सफाई हो रही है। चलिए देखते हैं आज क्या होता है सीमा के घर में। अम्मा, अभी हमने 26 जनवरी को तो घर का साफ़ सफाई किया था, अभी तो कोई फंक्शन भी नहीं है, हम क्यों घर की सफाई कर रहे हैं? क्या बात है, बताओ ना अम्मा, हम क्यों साफ़ सफाई कर रहे हैं आज? जब देखो काम ही कराते रहते हैं। पिंकी, तुम्हें लड़के वाले देखने आने वाले हैं, इसलिए घर की सफाई हो रही है। अरे वाह, तब तो बुआ की शादी होगी, मैं तो बहुत मज़ा कर लूँगी बुआ के शादी में, है ना मम्मी? हाँ ठीक है मुन्नी, चलो मैं भी कुछ कर लेती हूँ। अरे नहीं सीमा बिटिया, तुम्हारे पैर में चोट लगी है, तुम बैठो, हम कर लेंगे घर के काम। हाँ भाभी, अम्मा सही कह रही है, आप परेशान मत हो, हम लोग कर लेंगे घर के काम, आप आराम करो। मुन्नी तुम क्यों बैठी हो यहाँ पर? मैं झाड़ू मारने जा रही हूँ, तुम जाकर बाहर चिंकी के साथ खेलो। नहीं बुआ, मैं नहीं जाऊँगी, मैं भी घर की साफ सफाई करूँगी। मैं जा रही हूँ झाड़ू लगाने मम्मी। नहीं चिंकी बेटा, तुम जिद मत करो, तुम्हारी बुआ सही कह रही हैं। नहीं नहीं, मुझे झाड़ू दो, झाड़ू। मुन्नी तुम जिद क्यों कर रही हो? तुम जाकर वहाँ पर बैठ जाओ, हमको काम करने दो अच्छे से, तुम क्यों इतना जिद करती हो? हाँ, जब देखो तब आप सब मुझे डांटते रहते हो, मैं जा रही हूँ। हाँ, ये मुन्नी भी ना, अब जाती हूँ मैं झाड़ू लगा देती हूँ आंगन में, आंगन बहुत ख़राब दिख रहा है। हवा के चलने से सारी पत्तियाँ मेरे आंगन में आ जाती हैं, सारी पत्तियों को मैं साफ़ कर देती हूँ। अब तो मुझे बहुत सारा काम करना पड़ेगा, चलो जल्दी जल्दी से इसे निपटा देती हूँ, फिर दूसरा काम करूँगी। ला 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 ला। अरे पिंकी बिटिया, गैया को जाकर चारा दे दो, बेचारी कब से भूखानी हुई है। हाँ बापूजी, मैं जा ही रही थी गैया को चारा देने। अब मैं जाकर गैया को चारा दे देती हूँ, उसके बाद कुछ दूसरा काम कर लूँगी। अभी तो मुझे बहुत सारे काम करने हैं। ये लो मनचली, तुम्हारे लिए मैं घास लेकर आ गई, तुम्हें भूख लगी थी, ये लो खा लो। मेरी प्यारी मनचली को भूख लगी थी, ये लो मनचली तुम खाओ आराम से, मैं जा रही हूँ। अरे पिंकी के बाबूजी, आप बाज़ार चले जाइए, घर में बहुत सारे सामान घटे हैं, वो सब लेकर आ जाइए जल्दी से। लड़के वाले आने वाले हैं, घर में सारे सामान होना तो ज़रूरी ही है। हाँ पिंकी की अम्मा, तुम सही कहती हो, झोला जल्दी लेकर आओ, मैं जाता हूँ। बाबूजी मेरी शैम्पू भी ख़त्म हो चुकी है, वो भी लेते आना बाज़ार से। दादाजी मैं भी बाज़ार चलूँगी, मुझे भी लेकर चलो ना।
हाँ बापूजी, लेकर जाइए मुन्नी को साथ बाज़ार, वो भी घूम कर आ जाएगी। चलिए दादाजी, हम चलते हैं जल्दी से बाज़ार, मुझे चॉकलेट भी खाना है। हाँ मुन्नी बिटिया, मैं तुम्हें लेकर चलूँगा बाज़ार। अरे पिंकी बिटिया, तुम जल्दी से झोला ला कर दे दो मुझे। ठीक है बापूजी, मैं जाकर अभी जल्दी से झोला आपको ला कर देती हूँ। मैं जाती हूँ। अरे मैंने झोला कहाँ रख दिया? अरे ये रहा। अरे बापूजी को तो बहुत सारे सामान लेकर आने हैं, ये झोले में आ जाएगा सारा सामान? हाँ आ जाएगा, अच्छा लेकर ही जाती हूँ इसी झोले को। मुझे भी बाज़ार जाना था, मुझे भी कुछ सामान लाने थे अपने लिए, जाने तो किसी और दिन चली जाऊंगी। बापूजी ये लीजिए झोला आप। अरे पिंकी बिटिया, और कुछ तो नहीं लाना है ना? याद से बता दो, बार बार ना जाना पड़े बाज़ार। नहीं बापूजी, और कुछ नहीं लाना है, पर याद से मेरी शैम्पू लेते आना बाज़ार से। मैं जाती हूँ जल्दी से, बाकी के काम पूरे कर लूँ। चलो मुन्नी बिटिया, हम जल्दी से बाज़ार चलते हैं। हाँ दादाजी चलिए, चलते हैं हम जल्दी से। चलो मुन्नी बिटिया, हम आ गए बाज़ार, चलो अब सामान खरीदते हैं जल्दी से। बताइए भैया जी, आपको क्या लेना है? हमारे दुकान पे घर के सारे सामान उपलब्ध हैं, आप बताइए आपको क्या चाहिए? दादाजी यहाँ पे कितने सारे सामान हैं, हम सारे सामान को खरीदेंगे। दादाजी मैं यहाँ पर जाकर देखती हूँ वहाँ पर क्या है। अरे दादाजी यहाँ पर तो चॉकलेट है, मैं चॉकलेट भी लूँगी, है ना दादाजी? मुझे चॉकलेट लेकर दोगे ना? मुझे चॉकलेट खानी है। मुन्नी बिटिया, मुझे घर के सामान खरीद लेने दो, फिर मैं तुम्हें चॉकलेट लेकर देता हूँ। बहन जी मुझे दो केजी शक्कर दे दीजिए। और बताइए भैया जल्दी से आपको क्या क्या चाहिए? अपने दुकान के सारे सामान को सही दाम में देती हूँ मैं, आपको चिंता नहीं करने का, आप सिर्फ बताइए आपको क्या चाहिए भैया जी। बहन जी मुझे काजू बादाम किशमिश छुहारा ये सब भी दे दीजिए। हाँ भैया जी ठीक है, आप बताइए आपको कितना कितना सब सामान चाहिए, मैं अभी आपको तौल कर देती हूँ। आपको मसाला वसाला भी लेना हो तो बताइए, हमारे दुकान पे सारे सामान हैं। अरे नहीं बहन जी, हमारे घर में ज़्यादा मसाला नहीं खाते हैं। ये लीजिए आप इतना सारा सामान सब पैक कर दीजिए। ये लीजिए भैया जी, आपके सारे सामान मैंने इसमें डाल दिए हैं। अरे आपका धन्यवाद बहन जी, अब मैं चलता हूँ, फिर आऊँगा आपके दुकान पे। अरे दादाजी मेरी चॉकलेट, मेरी चॉकलेट नहीं लोगे क्या आप? बहन जी एक चॉकलेट भी दे दीजिए मेरी बिटिया को, मैं तो चॉकलेट भूल ही गया था। ये लो ये लो बिटिया, ये लो चॉकलेट तुम्हारा।
भैया जी फिर से आइएगा हमारे दुकान पे। हाँ बहन जी क्यों नहीं। आंटी आंटी मुझे चॉकलेट दो ना, मैं तुमको कल पैसा दे दूंगा। नहीं बेटा, फ्री में सामान नहीं मिलता है, पैसा जाकर मम्मी से मांग कर लेके आओ, फिर मैं तुमको दूंगी चॉकलेट। अरे आंटी दो ना, दो ना, मैं जा रहा हूँ लेने। नहीं नहीं बेटा, जाओ जाओ घर पे जाओ, जाओ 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 घर पे। फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताना मत भूलना। Thank you.